नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करते हूँ कि आप सब अच्छे होंगे तो क्या चार्जर पे डेटाउल डालना जरूरी है दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा और दोस्तों लेकर आगए हैं आज बहुत ही काम का यूश्फुल टिप्स और ट्रिक जिसे यहां पर हम एक ले लिए हैं और बना रहे हैं यहां पर एक हम सेलूसन तो देखिए सेंपू को सूई धागा लेकर और इसमें एक हम डॉट बना रहे हैं ताकि इसे हम कहीं पर भी हैंग करके रख सके तो सूई धागा से देखिए दोस्तों छोटे सा डॉट लगा ले रहे ह सकत्व suspected becoming a future कि एगर हमारे किशन में हैंस खतम हो जाते हैं और ततकाल में हमें हन्ट सक्रास करना हो हाथ को अपना ये कफ़ोड़ा सी ठिड़ा से क्या कर यह घचा है थोड़ा सा क्रेश की जाते लगा लाइक किजेगा तो चले देख लेते हैं नेक्स टीप नेक्स अडिया है दोस्तों यहां पे दही जमाने को लेकर आज हम सिर्फ दोस्तों दस मिनट में दही जमाने के लिए आप लोग को बताएंगे तो यहां पे दूद हम गरम कर लिए हैं और दूद को हलका सीर गरम रहना चाहिए तब जाके हमरा दही बहुत ही अच्छा जमता है जमाने से लेकर दूद को गरम करने से लेकर जमाने तक हम प्रोसेस बता रहे हैं दोस्तों देखिए यहां पे सिर गरम था लोटे में हम पलट लिए हैं और इस तरीके से जोरन थोड़ा सा डाल दिये हैं जोर करना है कि देखिए अब हम आटे में इसको गेहूं के आटा जो हम लोग रोटी बनाते हैं उसमें इस तरीके से रख देना है इसको हम गार के रख देंगे 10 मिनट के लिए और इस पे ढकन देखे चड़ा देंगे तो चले दोस्तों बंद करके रख देते हैं तो चलिए यहा यूस फूल लगा हो टिप सेंड ट्रिक तो जड़ा सभी किजेगा किजेगा चले देख़ोंते हैं दोस्तों चार्जर को लेकर देखिए चार्जर हमारे अगर हम लोग बौर्ड में लगाय चोड़ देते हैं डेली ही चार्ज करते हैं मोबाइल तो धूल लग रहा है कि पूरा वाइट कलर का चार्जर मेरा लग रहा है देखेगा कितना धूल मिटी निकलेगा दोस्तों आप लोग को सामने हम दिखा रहे हैं लाइप रूप तो यह देखिए कॉटन में यह देखी कितना गंदगी निकला तो इस तरीके से हम अपने चार्जर को भी चमका लेंगे साफ करके रखेंगे ताकि देखने में अच्छा लगे क्यों कि धूल मिटी कोई समान पर पड़ा रहता है तो अच्छा नहीं लगता है दोस्तों हम हाउस वाइप को कोने कोने की सफाई करनी जरूरी होती है तो इस तरीके से देखिए अपने चार्जर को वॉतरी है दोस्तोों इस तरीके से खेंगे सारी रोटियों को इस तरीके से कोई बर्तन में रखते है तो क्या होता है नीचे वाला अचे वाला नीचे में रोटी घूाटा- Śवाफ में निय्क्स踏ंट आप उरे बरतन में क्या करना है दोस्तों कि यहां पे क्लोथ के लिए जो हम लोग कपड़ा चारतने वाला चूटा होता है यह इस तरीके से और इसके उपर से कपड़ा को भी छा दीजिए और तब रोटी रखना इस्टार्ट कीजेगा तो एक भी रोटी जैसा कि फूलेगा नहीं कैसे नहीं फूलेगा दोस्तों क्योंकि हमारी बरतन में जिसमें रोटी रखे हैं वो थोड़ा उचाई पे कपड़ा है इसलिए बरतन में नीचे कपड़ा पहुचा नहीं है यानि कि तो उसी लिए बरतन में जब पहुचता है ठेके रहता है तो वाप से पानी छूडता है और हमारा फूल तो लाइक किजिए करने के साथ शेयर कीजिए अपने दूस्तों इस तरीके से मैं निव न्यू टिप्स वाली वीडियो लाती रहूं तो दोस्तों में नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाय है रहा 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 रहु